नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो में बात करेंगे LIC golden jubilee scholarship का पेमेंट के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, कुछ महीना पहले हम एक वीडियो बनाए थे आप लोग के लिए 29 दिसंबर को, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। इस वीडियो को नहीं देखा तो देख लीजिएगा, जिसमें बताए थे LIC golden jubilee scholarship के बारे में। और वीडियो को देखे बहुत सारे स्टूडेंट ने अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म को अप्लाई भी किए हैं। और आज मैं आप लोगों को कुछ स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव हुआ है उसका प्रूफ इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो चलिए स्टूडेंट वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो एक लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नया नया अपडेट हमेशा पाने के लिए। तो देख सकते हैं कुछ महीना पहले वीडियो बनाए थे LIC golden jubilee scholarship के बारे में, बहुत स्टूडेंट ने अप्लाई भी किए थे। अगर आप अप्लाई किए थे तो वीडियो के साथ बने रहिए, और अगर नहीं अप्लाई किए थे तो नेक्स्ट सेशन के लिए जैसे ही फॉर्म ओपन होगा मैं आप लोग को अपडेट कर दूंगा, तो आप लोग भी जरूर अप्लाई करेंगे। क्योंकि जो भी प्राइवेट स्कॉलरशिप रहता है उसमें भी स्टूडेंट को अच्छा खासा स्कॉलरशिप पेमेंट मिलता है, जिसका भी मेरिट सिलेक्शन हो जाता है। और गवर्नमेंट स्कॉलरशिप तो आप अप्लाई कर ही देते हैं, तो गवर्नमेंट के साथ साथ आप प्राइवेट स्कॉलरशिप का अप्लाई कर सकते हैं। गवर्नमेंट का रूल है कि अगर आप गवर्नमेंट का स्कॉलरशिप एक अप्लाई कर दिए एक सेशन में तो दूसरा नहीं कर सकते, लेकिन आप प्राइवेट स्कॉलरशिप को एक से ज़्यादा भी अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत सारा स्कॉलरशिप के बारे में हम बताए थे, जैसे HDFC bank scholarship, MI scholarship, LIC golden jubilee scholarship, keep India scholarship और भी ढेर सारा स्कॉलरशिप है। उसमें बहुत स्टूडेंट अप्लाई किए हैं, बहुत स्टूडेंट को एक दो तीन चार स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किए और दो तीन स्कॉलरशिप में स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव हुआ। अभी देख सकते हैं LIC golden jubilee scholarship में स्टूडेंट को पेमेंट मिला, इसका मेरिट सिलेक्शन हुआ था। कौन क्लास के स्टूडेंट एलिजिबल थे आप लोग देख लीजिए, eleven twelve ITI, diploma, engineering, medical, उसका बाद ग्रेजुएशन, लगभग सभी कोर्स के स्टूडेंट इसमें एलिजिबल था। वोकेशनल कोर्स का भी स्टूडेंट एलिजिबल था, देख सकते हैं। तो एक स्टूडेंट ने हमको कल ही अपना स्क्रीनशॉट सेंड किए पेमेंट रिसीव का, तो आप लोग देख लीजिए। और LIC golden jubilee scholarship के बारे में अधिक जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे भी लिंक दे दिया हूँ, आके आप लोग चेक कर सकते हैं। तो आप लोग आके चेक कर सकते हैं। अभी एक स्टूडेंट का स्टेटस, एक स्टूडेंट को पेमेंट मिला, उसका प्रूफ देखिए। स्टूडेंट कल ही हमको स्क्रीनशॉट अपना सेंड किए ईमेल के थ्रू, और देख सकते हैं इकतीस मार्च को स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव हो गया है। NEFT LIC golden jubilee foundation और बारह हज़ार रुपया का स्कॉलरशिप क्रेडिट हुआ है। तो देख सकते हैं इस स्टूडेंट जो भी मतलब दो तीन स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया था स्टूडेंट, देख सकते हैं एनएसपी का आज और एलआईसी का गोल्ड, LIC golden jubilee का परसों मिला है। ये भी मैंने आपके वीडियो देखने के बाद ही डाला था। Thank you sir. तो देख सकते हैं हम जो भी स्कॉलरशिप रिलेटेड अपडेट करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट वीडियो देख के अप्लाई करते हैं, बहुत स्टूडेंट को पेमेंट मिलता है, बहुत स्टूडेंट को पेमेंट नहीं मिलता। तो जिनको मिल जाता उसको लगता है सही स्कॉलरशिप है भाई, हम अप्लाई किए तो हमको मिल गया, आज जिसको पेमेंट नहीं मिलता तो उन लोग को लगता है कि कौन सा स्कॉलरशिप अप्लाई कर दे, पेमेंट ही नहीं मिला। तो बहुत स्टूडेंट को गलत लगता है, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं है। गवर्नमेंट स्कॉलरशिप में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट का मेरिट सिलेक्शन होता है और पेमेंट मिलता है, तो गवर्नमेंट को ज़्यादा ज़्यादातर स्टूडेंट को गवर्नमेंट स्कॉलरशिप रिसीव हो ही जाता। लेकिन ऐसे और बहुत स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जिनको गवर्नमेंट स्कॉलरशिप में भी मेरिट सिलेक्शन नहीं होता, तो उन लोग क्या सोचेंगे कि गवर्नमेंट का स्कॉलरशिप भी फेक है। तो बात है कि आपका मेरिट सिलेक्शन पे डिपेंड करता है, आपका मेरिट सिलेक्शन जिसमें भी बन जाए आपको पेमेंट मिल जाएगा। तो गवर्नमेंट स्कॉलरशिप को पर ईयर आप लोग ज़रूर से ज़रूर अप्लाई कर ही देंगे। साथ ही साथ जितना भी प्राइवेट स्कॉलरशिप के बारे में हम अपडेट करेंगे उसको भी अगर देखेंगे आप एलिजिबल होते हैं तो ज़रूर अप्लाई एक बार करके देखेंगे। पैसा तो लगेगा नहीं किसी भी स्कॉलरशिप अप्लाई करने में, आप अपने मोबाइल से कंप्यूटर से कर सकते हैं, वीडियो तो हम बना ही देंगे। तो आप लोग एलिजिबल होते हैं प्राइवेट के लिए भी तो ज़रूर अप्लाई कर देंगे पर साल, और गवर्नमेंट को हंड्रेड परसेंट अप्लाई कर ही देंगे, ठीक है। तो अगर जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।